श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों 6 मई को ज्येष्ठ मास की प्रथम तिथि है। प्रतिपदा तिथि का उपाय आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। अच्छे से इस उपाय को समझेंगे जो कि पूज्य गुरुजी panditpradeepjimishra का सबसे सर्वश्रेष्ठ उपाय है। हम सभी ने मिश्रा जी की कथा के दौरान इस उपाय का अवश्य ही श्रवण किया होगा, आप सभी ने भी। तो आइए जानते हैं इस गन्ने के जूस का जो उपाय मिश्रा जी ने अपनी कथा के दौरान बताया था, वह उपाय अच्छे से समझने के बाद शनिवार के दिन इस ज्येष्ठ मास की प्रथम तिथि प्रतिपदा तिथि को हम यह उपाय करने वाले हैं। अगर आपके जीवन में धन संबंधित समस्या रहती है, कर्ज से बिल्कुल मुक्ति नहीं मिल पा रही है, लोगों से पैसा मांग मांग कर थक चुके हैं, तो यह छोटा सा उपाय स्थिति की महत्वता को समझते हुए थोड़ा सा समय निकाल कर अवश्य कर लीजिएगा। शुरू करते हैं उपाय, जानेंगे पहले अच्छे से किस प्रकार से विधिवत रूप से इस उपाय को करना है, जिस प्रकार से मिश्रा जी ने अपनी कथा के दौरान बताया था। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पूर्व आपको क्या करना होगा कि आपको एक गिलास गन्ने का जूस ले लेना है। एक गिलास बाजार से शुद्ध गन्ने का जूस मंगवा लीजिएगा। यह उपाय दिन भर में आपको जब कभी भी समय मिले थोड़ा सा समय निकाल कर शनिवार के दिन इस प्रतिपदा तिथि को ज्येष्ठ मास की आपको यह उपाय करना है। एक शुद्ध गिलास जो है आपको गन्ने का जूस मंगा लेना है। उसके बाद यह शुद्ध गिलास लेकर आपको किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में चले जाना है। शिव मंदिर में जाने के बाद किस प्रकार से आप यह एक जो गन्ने का गिलास अपने साथ लेकर आए हैं उसे शिवलिंग पर अर्पित करेंगे। आइए अच्छे से समझते हैं इस उपाय को, आखिरी तक समझिएगा तो ही आपको इसके फल की प्राप्ति होगी। अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं और इसी प्रकार से पूज्य गुरुजी panditpradeepjimishra के उपाय आगे भी जानना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे जानते हैं एक शुद्ध गिलास गन्ने के जूस का शिव मंदिर में ले जाने के बाद आपको क्या करना है। देखिए, जो गन्ने का जूस का ग्लास आप अपने साथ लेकर आए हैं उसे आपको सबसे पूर्व लेकर अपने दाहिने हाथ में पकड़ना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का कम से कम 11 बार आपको जप करना है। अपनी नाम और गोत्र बोलकर आपको यह गन्ने का ग्लास शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है। बिल्कुल पतली धार से आपको यह उपाय करना है। जो ग्लास आप गन्ने का जूस का ग्लास जो लेकर आए हैं उसे जब आप अर्पित करें तो बिल्कुल पतली धार से ओम नमः शिवाय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जप करते हुए बिल्कुल पतली धार से अर्पित कर दीजिएगा। विधिवत रूप से कुछ देर मंदिर में बैठकर आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना है। आपकी धन संबंधित समस्या है उसे आपको नंदी महाराज के कानों में कह देना है। तो यह छोटा सा उपाय स्थिति की महत्वता को समझते हुए ज्येष्ठ मास की प्रतिपदा तिथि जो पड़ रही है शनिवार के दिन, इसका बहुत ही अधिक महत्व हिंदू धर्म में बताया गया है। अगर कोई भक्तजन पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ बस यह गन्ने के जूस का जो उपाय मिश्रा जी ने शिव पुराण का बताया था अपनी कथा के दौरान करता है तो उसे विशेष फल की प्राप्ति होती है। साथ ही में धन संबंधित समस्याएं पूर्णतः रूप से उसके जीवन से समाप्त हो जाती है। तो अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई और कुछ विशेष जानकारियाँ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।